अनड़ कर च दोस्तों नवरात्रि में नो दिनों तक ने की पूजा करते हैं और आज साथ वाजी सीफ़ किशा करना है कालरात्री माता के जो एक बहैंकर और घृसे वाड़ी माता कि हैं इसको दुर्गा यह बोड सकती का सरवनाश करने वाली इसे बूरी शक्ती का सरवनाश करने वाली माता भी कहते हैं काली वाता का रंग रात्री की जैसा काला होता है हाथ में कटियार होती और दूसरे हात में एक बिजली की जस्त्र होता है एक बार क्या हुआ शुंब और निशुंब नाम के दोर राक्षस थे उन्होंने देव लोग पे अटक करना चलो किया देव लोग में देव लोग को परिशान करना चलो किया और सारे देव भाग के आगे पारवती की बस और पारवती को सारा दुगड़ा सुनाया ये देख प करनिया का निर्मान किया जिसका नाम था तोशिक करनिया और उसे कहां कि आप परवत पर जाके आप सिर्फ तबश्रिय करिया करिया आख बन करके तो उसे देख उसकी सुंदरता क्यों देख शुम्ब की जो सैनिक थे रैड वो तो इकदम इंप्रेस्ट हो गए और उन्हें शुम्ब उसके साथ तुझे शादी करना पड़ेगा तो मैं तुझे लेने आया हूं और लेकिन उसको तो पता नहीं था वो तो आदी शक्ति है जिसका स्वरू रणचंदी का था उसने तो उससे ना कहा और ये देख शुम्ब बहुत करदित हो गया चंदमुन जो उसके द पड़ाई करने के लिए और उसे भी देवी ने खतम कर दिया और ये जब निशुम्ब राक्षस जब पता चला उनको निशुम्ब राक्षस को कि मेरा भाई भी मारा गया तो उसने क्या किया अपना एक खुंकार राक्षस जिसका नाम था रत्वीच जिसको ब्रह्मा जीन वर दिया था कि कोई भी उसे मारने की कुशिश की और उसका एक खुंका अगर एक बुंद भी जमीन पे गिर गया तो उसका पुनर जनम हो जाया यानि उसको मारना बिलकुली मुंकिन नहीं था यानि कि ना मुंकिन था तो और उसको फेज दिया और उसके बात हुआ क्या त और कालीमाता से यह कहें कि यह जो राक्षास है रुभत बीस राक्षास। इसको मैं मारने वाली हो, लेकिन इसका एक खून का जो बू नीचे गिरना नहीं चाहिए बस आपको यह करना है। और तो देवी ने क्या किया। A. उस जो खून ता वो पीना चालो किया देवी ने पीना चालो किया जमीन पे गिनने से पहले वो खून वो पीना चालो किया और उस रख्त बीच का भी इसी तरह से वध हो गया और देवी ने निश्यूंब को भी धून के उसको भी मार दिया लेकिन ये जब करने लगी देवी तो वो सुष्टी का भी विनाश होने लगा क्योंकि वो बहुत ही क्रोटित हो गई थी और ये देखते ही महादेव जी उनको भी पता चला कि अगर ऐसे चलता गया तो ये पुरी सुष्टी का नाच होने वाला है तो महादुजी क्या गए महादुजी ने क्या किया वो दीवी के सामने लेट और गलती से देवी ने क्या किया उस महादेव जी जो थे उनके ऊपर पेर रख दिया और अपना गुस्ते वाला रूप प्रकट किया और जिसके वैसे सुष्टी का विनाश होने वाला था लेकिन तभी वो तो पारवतिकी अवतारती उनको पता था कि ये महादेव जी ये म मेरे तो पती है तो वो मूल रूप में आगे और वो शांत होगी और इसी तरह से शुष्टी का विनाश होते होते पच कहा तो दोस्तों काली मता कि अगर आप पुजा करते हो तो आपकी सभी परेशानी तूर हो जाएगी और आप जो चाहिए वो प्राप्त कर सकते किसी भी ग्रवद अशा की पीड़ा आपको नहीं होगी तो अगर यह आपको स्टोरी अच्छी लगी तो आप जरूर लाइक कीजिए दोस्तों के साथ शेयर कीजिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और जाते-जाते बेल आइकोन को प्रेस करना ना भुलिए ताकि आपके पस डोटिफिकेशन आते दें